नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 10 फरवरी 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी ला सकता है, कार्य क्षेत्र में स्थिरता बन सकती है, मन को शांत रखते हुए सभी महत्वपूर्ण अगर डिसीजंस आज के दिन प्रोफेशनली लेने की बात कहूँ तो उसको लेते हुए आगे बढ़ने की आपको कोशिश करनी चाहिए। कहीं ना कहीं से आपके लिए आज के दिन शुभता, शुभ संकेत, पॉजिटिविटी या कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन कोई आ सकती है जो आपके लिए आर्थिक रूप से या व्यवहारिक रूप से आपके लिए कोई ना कोई पॉजिटिविटी या शुभ संकेत या रेवेन्यू जनरेशन का कोई ना कोई माध्यम लेकर आ सकता है। आज के दिन आपको अपने खान पान पे भी नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। जैसे चल रहा है वृषभ राशि वालों वैसे चलाते रहिए। आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस भरा हो सकता है। आज के दिन अगर आप रिव्यू करते हैं, अपने एक्शंस को रिव्यू करते हैं, अपने एफर्ट्स को रिव्यू करते हैं, अपने अंदर झांकने की कोशिश करते हैं, अपने आप को रिव्यू करते हैं, अंतर्मन में झांकने की कोशिश करते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा आज के दिन आप गैप्स को आइडेंटिफाई कर पाएंगे और उस पर अगर आप आगे दस पंद्रह दिन की प्लानिंग करना चाहें गैप्स को आइडेंटिफाई करके, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध हो सकता है। ये भी हो सकता है कि आपका कोई ऐसा घनिष्ठ मित्र या कोई शुभचिंतक आज के दिन आपको कोई महत्वपूर्ण राय दे सकता है और अगर उस इंफॉर्मेशन को आप गैदर करते हैं तो आपके लिए आगे आने वाले समय में काफ़ी ज़्यादा वो लाभदायक साबित हो सकती है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, मन आपका शांत रहेगा, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, आगे बढ़ते चलिए। कहीं ना कहीं आपके लिए स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं अब दूर होती हुई नजर आएंगी। लंबे समय से चल रहा अगर कोई पारिवारिक तनाव था तो अब वो साझा होता हुआ नजर आएगा, जहां से आपको लगता है कि मदद मदद मिल सकती है, चाहे वो इमोशनल ही क्यों ना हो, आज के दिन आपको वो लेनी चाहिए। यह कहने का मतलब ये है कि आज के दिन आपको हाथ बढ़ाकर मदद मांगने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पे अपने परिवार से। साथ ही साथ अगर आप निवेश करने के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ सोचना चाहते हैं, कुछ प्लान कर रहे हैं, खास तौर पे अगर आप प्रॉपर्टी लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आज के दिन से आप शुरुआत कर सकते हैं। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। परिस्थितियां कर्क राशि वालों आपके लिए बिल्कुल अनुकूल रहेंगी, पॉजिटिव रहेंगी, मन शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबल रहेंगी, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा रहेगा, लोग आपके काम की तारीफ करते हुए भी नजर आएंगे। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब कहीं ना कहीं किसी रिजल्ट के नेगोशिएटिंग एक जोन में आने की अब परिस्थितियां बननी या तैयार हो चुकी होंगी या बननी शुरू हो जाएंगी। साथ ही साथ कोई व्यक्ति विशेष आज के दिन आपके लिए इस तनाव में लाभदायक सिद्ध हो सकता है, वो मीडिएटर का काम भी कर सकता है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को बढ़ा सकता है। तो आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत, संवेदनशील होने की कोशिश करनी चाहिए। खान पान पे नियंत्रण रखिए, छोटी मोटी चीज़ों को इग्नोर मत करिए। और अगर आप ट्रैवल करने की तैयारी में हैं या आपकी ट्रैवलिंग अभी आगे आने वाले समय में आने वाली है तो मैं कहूँगी कि सोच के समझ के करें। प्रॉपर डॉक्टरी निरीक्षण, परीक्षण या सलाह लेते हुए ही आगे बढ़ें। अगर आपको पेट संबंधित कोई रोग है या बीपी आपका फ्लक्चुएट होता है तो। साथ ही साथ आज के दिन बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आएंगे जो आपको और ज़्यादा सबल और सक्षम बनाने बनाकर जा सकती हैं।
बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, परिस्थिति अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। आज के दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। कुछ ना कुछ आपके लिए चेंज आ रहा है, कुछ ना कुछ परिवर्तन आपके लिए हो रहा है, चाहे वो आपकी कॉन्शियसनेस में हो, चाहे वो आपके थिंकिंग प्रोसेस में हो, चाहे वो आपके कार्य क्षेत्र में हो, चाहे वो आपकी पारिवारिक स्थिति में हो। कहीं ना कहीं आपके लिए कोई शुभता या कोई परिस्थिति डेवलप हो रही है, इवॉल्व हो रही है कहीं ना कहीं, और आप भी मैच्योर होते जा रहे हैं और एक बेहतर ह्यूमन बीइंग में आप परिवर्तित हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपके लिए ये परिस्थितियाँ फेवरेबल हैं, चाहे रिलेशनशिप एस्पेक्ट में देखूँ। कुल मिला के आज का दिन आपको चेरिश करते हुए कुछ नई सीख, कुछ नया ज्ञान या कुछ नया एक्सपीरियंस देकर ज़रूर जा सकता है। आज के दिन कोशिश करनी चाहिए लॉन्ग टर्म अगर आप फाइनेंशियल प्लानिंग करें तो सूझबूझ का परिचय देकर आज के दिन आप प्लान बना सकते हैं। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आपको आज के दिन माता या माता तुल्य किसी सदस्य के स्वास्थ्य के प्रति चिंता हो सकती है और आपको आज के दिन तनाव भी उनके स्वास्थ्य की तरफ से देखने को हो सकता है, आपको टेंशन हो सकती है। तो आज के दिन आपके घर के वृद्धतम महिला सदस्यों के स्वास्थ्य के प्रति आपको संवेदनशील रहना है और आज के दिन आपको अपने कार्य स्थल में या कार्य क्षेत्र में कम्युनिकेशन को इंटैक्ट करके चलना है। छोटी मोटी चीज़ों से अगर आपको लगता है कम्युनिकेशन गैप हो सकता है या मिसअंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सकती है तो उसकी, उसको उसी पॉइंट ऑफ टाइम में आपको बातचीत करके रेजोल्यूशन पे आने की कोशिश करनी चाहिए। लंबे समय से अगर आपको लगता है कि आप कुछ कार्य करने की कोशिश कर रहे थे और चलते चलते उसमें विराम या ब्लॉकेज लग रहा था, तो अब वो परिस्थिति पॉजिटिव होती हुई नजर आएगी, यानी कि ब्लॉकेज हटेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। मन आपका शांत रहेगा, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा रहेगा, कुछ नया काम कर पाएंगे और जो आपने पास्ट में काम करके रखा है अब वो समय आ गया जब आपको उसका रिकग्निशन मिलेगा या एक ब्रॉडर प्लेटफॉर्म पे आपके एफर्ट्स को रिकग्नाइज किया जाएगा, चाहे वो आपका निजी व्यापार, व्यापार ही क्यों ना हो या कार्य क्षेत्र में जहां आप नौकरी कर रहे हैं। जो लोग सरकारी सर्विस की प्रिपरेशन कर रहे हैं या कोई इंटरव्यू आपका लाइंड अप है प्राइवेट सेक्टर में, तो वहाँ पर आपके लिए पॉजिटिविटी आने की पूरी पूरी सिचुएशन बनी हुई है। नकारात्मक थॉट प्रोसेस को अपने आप से दूर रखना है, मन को शांत रखिए, विचारधाराओं को प्रबल करिए, आगे बढ़ते चलिए, आपके लिए शुभता या शुभ संकेत इंडिकेटेड है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा टायरिंग हो सकता है। साथ ही साथ आज के दिन आपको अपने लिए टाइम निकालने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि आज के दिन आप उन सभी तथ्यों को रिव्यू कर पाएंगे जो आगे चलते चलते आपको पीछे खींचते हैं या जहां पर आप चाहते हैं कि आपको लाभ मिले और चलते चलते परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल नहीं होती हैं। कहने का मतलब ये है कि आज का दिन आप इंट्रोस्पेक्टिव जोन में जा सकते हैं, आकलन कर सकते हैं, परिस्थितियों को सोच के समझ के कोई कठोर रणनीति बना सकते हैं जो आपके लिए और आपके परिवार के लिए पॉजिटिव हो, खासतौर पे आर्थिक स्थिरता को लेकर। मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे भी आज के दिन काम कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि साइड बाय साइड कुछ नया काम करने की भी आप सोच सकते हैं।
बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आपके लिए तो परिस्थितियां अनुकूल पहले से हो चुकी हैं, मन आपका शांत है, काफ़ी ज़्यादा सारी चीज़ों को आपने समेट के रखा हुआ है, लेकिन एक चीज़ पे आप थोड़ा सा लैक कर रहे हैं और वो है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। और ज़्यादा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपके पास आ सकती है अगर आज के दिन सोच के, समझ के, सूझबूझ का परिचय देकर आप आगे बढ़ें। साथ ही साथ उन सभी तथ्यों को विचारिए, नकारात्मक सोच को पीछे रखिए जहां पर आपको लगता है कि इस काम को करने से आपको इतना लाभ मिल सकता है, या कार्यक्षेत्र में अगर आप नौकरी चेंज करने के लिए इच्छुक हैं तो आज के दिन से आपको सूझबूझ का परिचय देते हुए सही दिशा में सही प्रयास करने चाहिए, क्योंकि आज का समय आपके लिए पॉजिटिविटी कार्यक्षेत्र में ला सकता है। पारिवारिक स्थिरता आपकी आज के दिन बनी रहेगी। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा रहेगा कुंभ राशि वालों आपका। लोग आपके काम की तारीफ करेंगे, माता पिता की तरफ से आपके लिए शुभता या शुभ संकेत या आशीर्वाद के रूप में कुछ शुभ समाचार आपको आज के दिन मिल सकता है। नकारात्मक सोच को अपने आप से दूर रखना है, पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। साथ ही साथ लाभदायक आपके लिए कोई नई पार्टनरशिप हो सकती है, ख़ास तौर पे अगर वो आपके किसी निजी, अगर मैं देखूं संबंधों से निकलकर कोई एक आइडिया आ रहा है कि ये काम भी आप नया कर सकते हैं, तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आज के दिन लाभदायक सिद्ध हो सकता है। पार्टनर के साथ आज के दिन कन्फ्यूजन्स को हटाते हुए कम्युनिकेशन को क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ाइए, तभी आर्थिक स्थिरता बनेगी, चाहे वो आपके निजी संबंध हो या कार्य क्षेत्र में आप कार्य कर रहे हों। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सामान्यता जाएगा। कार्यक्षेत्र में स्थिरता बनी हुई है, बनी रहेगी, कुछ खास उसमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कहीं ना कहीं अगर आप अब्रॉड सेटलमेंट या अब्रॉड के बारे में सोचते हैं या विजिट करना चाहते हैं या वह सेटलमेंट की तरफ कोई पेपर वर्क आपने दिया है, तो वहाँ पर अब आपके लिए पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। आपके रुके हुए काम अब आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। लंबे समय से चल रहा कोई अगर ऋण होगा तो उसमें रिपेमेंट कैपेसिटी आपकी बढ़ेगी, यानी कि इनकम का स्रोत या जो सोर्स है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के आज का दिन आपके लिए नई योजनाओं पर काम करना, नई परिस्थितियों को अपने फेवर में लाने का माना जा सकता है। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं भी आज के दिन दूर होती हुई नजर आएंगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।